के लिए क्लास में स्टार्ट किये थे कल्कुलेशन आफ टोटल नंबर आफ स्टिरियो आइसोमर्स सबसे पहले लिपा हो एक टर्म जिसको हम लोग कहते हैं स्टिरियो सेंटर वाट इस स्टिरियो सेंटर it is that center about which one exchange of groups it is that center about which it is that center about which one exchange of groups gives us a new stereo isomer it is that center about which any one exchange of group it is that center about which any one exchange of group can give us a new stereo isomer can give us a new stereo isomer एक ऐसा center एक ऐसा आटम जिसके इसके अब आउट एक एक एक्स्चेंज करते ही हमको नया श्टिरियो आइसोमर्स दूसरा श्टिरियो आइसोमर्स मिल जाए या वो यहां कर दो यहां भी करोगे तो आपको ट्रांस मिलेगा यहां पर जो दो ग्रूपे मितायल और इनमें अगर एक यहां जाया तो इसलिए जो बनेगा वह इसका अपना जुमेट्रिणी करें और एक नया इस्थिरियो जया जैसे जेसे metrical isomer, GI के दिए दोनों carbon, दोनों के दोनों stereocenter, क्योंकि यहाँ भी exchange करेंगे तो trans बनेगा इसका, यहाँ भी exchange करेंगे तो trans बनेगा इसका, इसलिए दोनों के दोनों stereocenter, C double bonded C double bonded C, methyl और H तो plane पे है, लेकिन हमें पता है कि यहाँ पर H और methyl जो होगा, वो perpendicular plane में होगा, इसका stereoisomer त्यार करना है, stereoisomer, अगर हम यहाँ पर एक exchange कर दें, H को उपर कर दें, methyl को नीचे कर दें, अगला जो molecule बनेगा वो enantiomer होगा इसका, पता है तो पिछले class होने, कि C double bonded C double bonded C, यहाँ H कर देते हैं, यहाँ methyl कर देते हैं, बाकी जैसे था वैसे ही रहने दो, H, SA और methyl हैसे, what is the relationship between them, what is the relationship between them, they are enantiomer, कैसे, ग्रूफ करेंगे, यह पूरे molecule को पहले ऐसे पलड़ दो, जैसे ही ऐसे फल्टो गए, तो CS3 उपर H नीचे इधर वाला सेम चीज मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर क्या हो जाएगा, मिठाइल नीचे चला जाएगा और H, समझ में आ रहा है, पर यह हम बताया देना, कि दोनों आपस में enantiomer होते, यहाँ पर एक एक्स्चेंज करते ही क्या हो जाता है, enantiomer बन जाता है, mirror image, clear, अगर हम इसका mirror image लेंगे, तो यहाँ पर H आएगा, यहाँ पर methyl आएगा, double bonded C, double bonded C, यहाँ पर methyl और यहाँ पर H, यही अगनेस का mirror image, molecule chiral है, no POS, no COS, chiral का mirror image हमेशा different होता है, अगर आप इस form को ऐसे लाके रखो, तो इधर वाला part आपको मिल जाएगा इसमें, हम इसको ऐसे घुमाने बोल पर, है कि नहीं, जब हम ऐसे घुमाएंगे, तो जो methyl H कारेंजमेंट दिखरा हो मिलेगा, लेकिन ऐसे घुमाने के कारण मिथाइल चला जाएगा अंदर और H आजाएगा, वही बात भूले न, कि यहाँ पर एक exchange करोगे, तो मिथाइल नीचे और H उपर, तो मिथाइल नीचे और H उपर अगर हम कर दिये, मतलब कि क्या तयार कर दिये, इनांश्योमर, H उपर कर दिये, मिथाइल नीचे कर दिये, बाकी स्केम रखे, हम तुमसे यह पूछ रहे हैं कि इन दोनों में क्या relation है, यह कितने को समझ में नहीं आ रहा है, कि यह दोनों इनांश्योमर है, चलो हम प्रूफ कर दे दे, यह और यह आपस में इनांश्योमर है, कैसे, इस फॉर्म को हम ऐसे गर घुमा दें, इस मॉलिकुल को हम ऐसे एक्सवस्य डिग्री से घुमा दें, तो यह क्या बन जाएगा, C double bonded C, इधर मिथाइल आ जाएगा, इधर H आ जाएगा, और ऐसे घुमाने के कारण, H जो नीचे था वो उपर आ जाएगा, H उपर आ गया और मिथाइल नीचे चला गया, यह और यह दोनों बराबर हैं, आइडेंटिकल हैं, यह और यह, तो अगर हम फिर तुमसे बोलें, इसमें और इसमें क्या अंतर हैं, क्या है relation, त्यार इनन्ची उमर, यह और यह आपस में mirror image है, फिर भी अभी clear नहीं हो रहा है, तो हम क्या कियें कि इसका mirror image ले लिए, mirror image ले लिए, और इस mirror image को हम ऐसे घुमाएं, जैसे ही ऐसे घुमाएंगे, ये मिल जाएगा गौर्ट से देखो ये वाला मिल जाएगा अगर आप इस चीज को अगर आप ऐसे घुमा रहे है तो ये मिथाईल और एच घुम के आ जाएगा यहाँ पर और जो मिथाईल उपर है और एच नीचे है तो H उपपर आ जगा मिधाल निज़े चला जएगा अब समझ में आ रहा हूँ तो हमने यहाँ पर एक exchange किया तो मुझे एक नया stereo isomer मिला अगर हम यहाँ भी करते तो obviously यही मिलता ना मिलता ना तो एक एक exchange करने से हमको नया stereo isomer मिल रहा है therefore these two carbon of the cumuline are stereo center they are stereo center जहाँ भी एक exchange कर दिया जाए और एक नया stereo isomer त्यार हो जाए उसे हम लोग stereo center कहेंगे clear हर एक चीज़ में जैसे मानलों spire end spire end में भी हम लोग पढ़ें कि अगर even number of ring हुआ और यहाँ पर एक A और एक B है मानलों on the plane तो obviously यहाँ पर एक A below the plane है मानलो और एक B above the plane है अब आप तुम से बोले यहाँ बताओ कितने stereo center same cumuline वाला rule लगाएंगे यहाँ पर एक exchange करेंगे तो क्या मिलेगा नया stereo isomer यहाँ पर एक exchange करेंगे तो हमें मिलेगा नया stereo isomer this two carbon will be called as stereo center copy करो all chiral centers are stereo center but all stereo centers are not a chiral center गोर से देखो हर chiral center stereo center होता है क्योंकि chiral center के अबाउट एक exchange करने से मेरेको नया stereo isomer मिलता है नया configuration मिलता है लेकिन सारे stereo center chiral center नहीं होते हैं अगर मैं इसको stereo center बोल रहा हूँ तो यह chiral center नहीं chiral center cannot be SP2 hybridized chiral center are always SP3 hybridized clear जहां समझ में नहीं आये हमसे discuss करो समझ में नहीं आया last वाला मतलब यह कि इन में cumuline वाला समझ में आये कि यह दोनों stereo isomer यह वाला stereo center का definition क्या है कि एक ऐसा atom एक ऐसा center जहां ग्रूप का एक exchange करते ही मेरे को एक नया अश्किरियो आईसोमर मिल जाए मालो यह molecule हम दिये यह molecule no doubt chiral molecule है POS नहीं होता है इसमें COS नहीं होता है chiral होता है chiral का mirror image तो different होता है अब चुकि यह भी optically active है यह भी optically active है यह दोनों आपस में क्या हो गए inansiomer अभी हम कोई change नहीं किये तुम इसका inansiomer को पहले समझो कि इस molecule का मैंने mirror image लिया है ना तो यह दोनों आपस में inansiomer हैं यह दोनों आपस में stereoisomer है they differ in the arrangement of group in a 3D space they are optical isomer, they are inansiomer यह दोनों ठीक अब हम बोले किया रहे इस molecule में इस carbon के about एक exchange कर दे exchange बने क्या मिधाल को नीचे ले क्या है च को उपर लिख दे ऐसा बन गया यह molecule अब हम तुम से बोले कि इन दोनों में क्या relation है ठीक है तो relation निकालने के लिए हम molecule को लगभग वैसा बनाने का कोशिस किये जैसा यह दिख रहा है वैसा ही यहाँ भी हम कोशिस किये बनाने का तो हम क्या किये कि यह वाले molecule को न ऐसे पलट दी तो अगर हम ऐसे पलट देंगे तो यह मिधाईल उपर चला जाएगा और एच नीचे आजएगा लेकिन ऐसे पलटने के कारण जो मिधाईल उपर दिख रहा है वो मिधाईल नीचे चला जाएगा और एच उपर आ जाएगा समझ में आ रहा है अब हम तुमसे बोले कि अच्छा ठीक है यह और यह में क्या relation है यह तो आइडेंटिकल दो नहीं यहाँ तक सब कुछ सेम है लेकिन यहाँ गरबड है यहाँ पर देख रहे हैं कि एच नीचे मिधाईल उपर यहाँ देख रहे हैं एच उपर मिधाईल नीचे फिर हम पूछे कि वाट इस दे रिलेशन्शिप बिट्विन दिस टूग तो आंसर आया क्यों? क्योंकि इसके mirror image को देखो अगर इसके mirror image को हम ऐसे पलड देते ऐसे तो यह बन जायगा है कि नहीं है? तो ultimately यह mirror image हुआ ना इसका और अगर mirror image हुआ तो relation क्या निकला? enantiomar and enantiomars are stereo isomer मतलब हमने यहाँ पर एक exchange किया और इस molecule का enantiomar या stereo isomer त्यार हो गया इसलिए ये stereocenter अगर हम यहाँ पर भी एक exchange करते तो मुझे enantiomer ही मिलता इसको छोड़ दो यहाँ exchange करो एक यहाँ exchange करते यही वला मिलता enantiomer त्यार होके आता समझगा? इसलिए ये molecule में दो-दो stereocenter है यहाँ पर भी दो-दो stereocenter है all chiral centers are all chiral centers are stereocenter लेकिन सारे stereocenter कारल center नहीं होते अब देखो अगला term stereogenic area it is that area about which stereoisomerism can happen it is that area about which stereoisomerism can happen अब हम कोई GI और OI word का इस्किमाल नहीं कर रहे अब सीधे बोल रहे हैं stereoisomerism it can be geometrical isomerism it can be optical isomerism both of them are stereoisomerism एक ऐसा area जिसके अबावट stereoisomerism can happen that area about which stereoisomerism can happen that is called stereogenic area that is called stereogenic area ध्यान दो chiral center अपने आप में एक stereogenic area होता है क्योंकि chiral center के अबावट configuration change हुआ तो stereoisomer बनता है chiral center अपने आप में एक stereogenic area भी है वो एक atom जो chiral center है वो अपने आप में stereogenic area भी है क्योंकि chiral center के अबावट configuration change होने से हमें नया stereoisomer मिलता है और हम लोग stereoisomerism का study करते हैं chiral center is itself a one stereogenic area दूसरी यह अपनों GI में भी देखे थे यह दोनों कारवण को मिला कर एक stereogenic area यहाँ GI हो रहा है ऐसे लिखने मने stereogenic area दोनों कारवण जहां geometrical isomerism चल रहा है वहाँ पर दोनों कारवण को मिला कर बोलेंगे कि एक stereogenic area है जहां पर geometrical isomerism होगा समझ में आ रहा है similarly यह दोनों कारवण को मिला कर बोलेंगे कि यह भी एक stereogenic area है क्योंकि इस area के about optical isomerism हो रहा है यह molecule optical isomerism show कर सकता इसमें chiral है POS नहीं है COS नहीं है optical isomerism show करेगा नहीं है तो वो दोनों stereocenter को मिला के एक stereogenic area बोलेंगे इस area के about OI optical isomerism होगा इस area के about geometrical isomerism होगा spiren का यह दोनों कारवण को मिला कर बोलेंगे एक stereogenic area यहां भी optical isomerism होगा even number of ring और terminal atom पे अलग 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 grouping दोनों को अगर हम double bond मान लिए cumuline का रूल लगा को बोलेंगे यह भी chiral है यह भी optical isomerism है और यह optical isomerism show करेगा तो यह दोनों stereocenter मिला के एक stereogenic area अब ध्यान देना कि इन दोनों के बीच में number of five bond दो भी हो सकता है चार भी हो सकता है छे भी हो सकता है फिर भी एक ही stereogenic area count हो रहा है यह दोनों कारवन के बीच में number of ring can be four, six or whatever समझ में रहा है एक stereogenic area अगर number of ring तीन हो गए तो यहां और यहां planar हो जाएगा GI show करेगा वो तीनों ring को मिला के बोलेंगे एक stereogenic area जो metrical isomerism वला तो आपको यह clearly देखना है कि कौन सा area में GI हो रहा कौन सा area में OI optical isomerism हो रहा है they all will be called as stereogenic area हर जगे तुम देखोगे कि दो-दो atom को मिला के आप एक-एक area बोल रहे हो लेकिन काईरल सेंटर अपने आप में अकेला atom है जो की एक stereogenic area के बराबर होता है समझ में आ रहा बाद क्या हाँ यह पूरा molecule में GI हो रहा है यह काईरल सेंटर नहीं है स्टिरियो सेंटर और एक area about which ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ यहीं पे stereo isomer में रहे हो रहा है यह कहीं ही पे configuration change हो रहा है पूरा molecule different हो रहा है पूरा molecule different कहला रहा है पूरा molecule ही inansiomer कहला रहा है यह चेंज करने पर यह stereo center है और यह जो है यह कुल मिला के एक stereogenic area बोलेगे कि इसके about optical isomerism हो रहा है या इसके about कोई POS नहीं है कोई COS नहीं है काईरल है इसलिए यह optical isomerism show करेगा काईरल center एक stereogenic area है बाकी उसके अलावा हर दो stereocenter मिला के एक stereogenic area है clear मालो एक खम molecule दिये तुम्हे CS3, CH, OH, CH, CL, CH double-bounded, C double-bounded, C double-bounded, CH CH double-bounded, C double-bounded, N bonded to CH OH बहुत थिक लंबा सा एक molecule हम दे रहे हाँ रिंग भी लगाए मालो यहाँ तक चलो यह मालो OK, tell me the number of chiral center tell me the number of stereocenter tell me the number of stereogenic area यह अगर निकालने आ गया तो calculation कुछ नहीं है formula ही तो लगाना है और कुछ एकाद special case बता देंगे जहाँ formula नहीं लगता है आप तो number of chiral center बताईए पूरे यह molecule में यहां से लेकर यहां तक number of chiral center, number of stereocenter and number of stereogenic area कितने chiral center है molecule में? तीन पहला chiral center, दूसरा chiral center और एक मात्र यह मिलेगा आपको chiral center बाकी और कोई chiral center नहीं chiral center वो SP3 hybridized atom होता है जिससे चारों group अलग जुडे होगा SP3 होना जरूरी है so number of chiral center is 3 okay, what is the number of stereocenters? stereocenter या stereocenter छोड़, पहले तो stereogenic area बता stereogenic area साथ, देखते हैं यह अपने आप में एक stereogenic area है बोलेंगे है optical isomerism होगा यह भी अपने आप में एक area है optical isomerism होगा यहां से लेकर यहां तक एक ही है अपने आप में area है even number sorry, odd number और odd number में grouping अलग-अलग यह geometrical isomerism वाला stereogenic area है यहां से यहां तक cumuline even number of double bond nitrogen पे lone pair यह group अलग इस carbon page और यह group अलग यह stereogenic area है OI वाला chiral center अपने आप में stereogenic area होता है OI वाला यह कारवन से लेकर यह कारवन तक बोलेगे कि यह भी OI वाला क्यूपी इसके double bond मानले क्यूमलिंग मनगे यहां पे H और यह group अलग यहां भी H और यह group अलग optical isomerism होगा दोनों को मिलाके एक stereogenic area यह होगा एक stereogenic area geometrical isomerism वाला यहां GI हो सकता था लेकिन दोनों कारवन पे सेवन stereogenic area यह अच्छे से समझ लो बस यही है समझने का clear now count the total number of stereocenter chiral center अपने आपने stereocenter देखते जाओ एक दो तीन चार पांक छे साथ आठ डो दस ग्यारा 11 stereocenters आप अधे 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 कर दो अभे खंदर को समझना clearly जैसे मान लो ये ring है ये ring में हम दो methyl लगा दिये ठीक है जब हम लोग geometrical isomerism पढ़ रहे थे तो ये मान रहे थे कि हमें optical isomerism नहीं आता कहने का मतलब हम ये मानते हुए total number of gi निकाल रहे थे कि उस molecule में optical isomerism नहीं हो रहा है pure gi हो रहा है तो total number of geometrical isomer कितना है कि नहीं है total number of geometrical isomer कितना ये formula हम लोग पढ़ चुके हैं GI में लेकिन ध्यान रखना कि वो formula valid तब है जब molecule में optical isomerism नहीं हो रहा हो pure gi चल रहा है cis और trans e और z यही cases बना बना के निकालते थे अगर हम लोग GI वाले topic में होते तो तुम बोलते कि सर ये दोनों कारवन मिला के एक area है जिसके अब और GI होगा और बोलेंगे दोनों मिथाइल उपर तो cis और दोनों मिथाइल में एक मिथाइल उपर और एक मिथाइल नीचे तो trans इसके दो geometrical isomer होंगे लेकिन अब optical isomerism आ गया बोलेंगे ये नहीं कि दोनों के मिलाफ़े एक काउंट कर लेंगे हम बोलेंगे दो stereogenic area है इसमें N का value 2 2 stereogenic area and this molecule will have a plane of symmetry plane of symmetry भी आएगा या ऐसा सचो दोनों chiral center identical identical chiral center में कितने form बतायते तीन तो जब GI पढ़ रहे थे तो मात रसी सोर ट्रांस पढ़ते थे हम लोग दो लेकिन answer इसका actual है तीन what are the three तीनों कौन सा है भाई तो ठीक है यार ये वाला M.E.M.E. पहला उसके बाद M.E. एक नीचे M.E. दूसरा और हमें पता है कि ये दूसरा वाला chiral है अगर chiral है ये तो chiral है chiral का mirror image हमेशा identical होता है या ऐसे सोचो molecule में chiral center ये meso form है meso का mirror image हमेशा identical होता है लेकिन इस form में तो कोई P.O.S. C.O.S. नहीं है अगर ये form में P.O.S. C.O.S. नहीं है मतलब ये chiral है और chiral का तुरंत हम mirror image लेंगे और बोलेंगे the mirror image is different they are not identical they are enantiomer so how many total number of stereo isomer it is 3 2 enantiomer और 1 meso ये होगा इसका actual answer सिर्फ 2 बोला गलत है या तो सवाल में clearly लिखा हो कि tell the geometrical isomer number excluding enantiomer tell the number of G.I.E. excluding in enantiomer तब तो answer दो बोलेंगे सिधे बोल दिया tell the total number of stereo isomer tell the total number of geometrical isomer 3 साब include करके बात समझ में आ रहा है तो जहां काइरल सेंटर है वहाँ काइरल सेंटर को एक area बोलना दो काइरल सेंटर मिला के एक area अब नहीं बोलना है अंदर समझ में आ रहा है ना clear है कि इसका answer 3 होगा तो देखो यह जो मैंने जैसे ही यह लंबा से एक molecule दिया था यह एक ऐसा example है जिसमें molecule में OI का भी site है और GI का भी site है है कि नहीं है तो यहाँ पर हम लोग total number of stereo isomer में बात करेंगे कि इसके total number of stereo isomer कितने होंगे और अगर stereo isomer के set में अगर एक भी optical एक्टिव हो जाता है तो पूरे set को हम लोग optical isomer भी कहते है clear है formula लिखने के पहले हम एक छोटा सा example ले रहे formula कहां से आया formula तो हम लोग बना बना के जब देखे तो उसका combination मिखाके formula डिरैट पर लिए जैसे माल लोग दो CH3 CH double bonded CH bonded to CH यहां पे CL लगा दिए CH3 एक एक ऐसा molecule ले रहे हैं simple जिसमें एक site पर आपको दिखेगा कि geometrical isomer हो रहा है और एक site पर आपको दिखेगा कि optical isomerism चलता है molecule में दोनों site है हमसे पूछा गया कि count the total number of the stereo isomer possible तो obvious सी बात है कि हमें पता है कि यहां पर GI का site है मतलब कि E हो सकता है Z हो सकता है और अगर यह optical isomerism का site है तो यहां R हो सकता है S हो सकता है अगर हम इसके possible combination बनाएंगे कि माल लो एक molecule में E वाला है और R वाला है E रखे और R रखे दूसरे में E रखे और S रखे तीसरे में Z रखे और R रखे और चौते में Z रखे और S रखे ऐसी cases बनाएंगे ना तो total number of stereoisomer is total number of stereoisomer possible for this formula is four total stereoisomer कितने हो गए चार क्या इन चारों में एक भी optically active है अगर चारों optically active है क्यों क्योंकि एक कारल सेंटर वाला हमेसा optically active होता है एक कारल सेंटर वाला हमेसा optically active होता है यह चारों का चारों optically active है अगर चारों optically active है तो चारों को हम optical isomer का भी नाम दे सकते नहीं को लगा जाएगा है कि नहीं now E, R, E, S क्या यह दोनों identical है यह दोनों आपस में होंगे inansiomer E, R का mirror image, E, S, E आएगा Cis का mirror image, C, C आता है France का mirror image, France ही आता है तो E का mirror image, E form E आएगा लेकिन R का mirror image, S हो जाएगा तो यह दोनों आपस में क्या होगा, inansiomer, they are different यह दोनों आपस में क्या होगा, inansiomer, they are different चारों को geometrical isomer भी बोलेंगे All the four are geometrical isomers किस sense में, कि यह जो E, R है बाकी तीनों से अलग इस्टिरी हो isomer बास में में आ रहा है E, R, E, S, Z, R, Z, S जहाँ E, Z देख रहे हैं, उससे हम लोग geometrical isomer भी बोलें बास में में आ रहा है E, R और E, S, ऐसे समझो R से S कैसे हुआ होगा, एक ग्रूप का exchange करके अगर हम ग्रूप का exchange कर दिये तो obviously double bond से distance उसका Change, change हो गया होगा नहीं हो होगा change distance अजहाँ distance change, they can be called as geometrical isomer तो अब ध्यान रखना, एक बात कि number of stereoisomer will be equal to number of optical isomer will be equal to number of geometrical isomer तीनों number बराबर बसरते, molecule में OI और GI दोनों हो रहा है अरे, जिस molecule में सिर्फ GI हो रहा है तो वहाँ बोलेंगे number of stereoisomer is equal to number of GI सिर्फ optical isomer हो रहा है GI नहीं हो रहा है तो number of stereoisomer will be equal to the number of optical isomer जहाँ दोनों चल रहे हैं तो तीनों number बराबर SI is equal to OI is equal to GI एक और बात हम तुमको भी clear कर देते हैं IIT जब भी सवाल पूछता है हमेशा इस्तेमाल करता है जो सबसे accurate word है stereoisomer तुम यह नहीं बता पाओगे कि यार यह दोनों आपस हमें geometrical isomer कैसे बोल रहे हैं सर बिल्कुल सही बात है यह जो हम mirror image ले लिए यह है तो अलग-अलग can they be called as geometrical isomer अगर यही दोनों को निकाल का अलग हम दिखागे हैं तो क्या यह दोनों GI है नहीं दोनों में distance है मैं GI कैसे हो सकते चुकि यह दोनों अलग-अलग stereoisomer है तो यह दोनों GI cis वाले के respect में है cis वाले के respect में है इसलिए हम लोग तीन geometrical isomer तीन optical isomer तीन stereoisomer तीनों को बराबर कर दे लेकिन IIT जब भी पूसता है हम ऐसा stereoisomer word लेगा बेटा कि count the total number of stereoisomer of the molecule no confusion और stereoisomer कैसे count करेंगे सारे OI और GI मिला SI पूछेगा IIT SI हर साल SI ही पूसता है अलग अलग नहीं पूसता कि optical isomer बता GI बता अलग अलग पूछा ही नहीं जा सकता सब के सब क्या है stereoisomer है समय में आ रहा है इसलिए हम heading भी लिखा है counting the total number of stereoisomer पहला point लिख दो if the molecule does not have अलग तो If the molecule does not have POS or COS in any of its form, यह सबसे important word है, जो molecule दिया हुआ है, उसके किसी भी form में POS या COS नहीं है, तब हम लोग बोलते हैं, कि if there are, पहला case, पहला कहा है, एक मात्री case, if there are N number of stereogenic area, total number of D and L forms, D and L form कम लोग बोलते हैं, enantiomeric forms, in enantiomeric forms, या बोला याता है, optically active forms, will be always equal to 2 to the power N, total number of meso form will be 0, therefore, total number of stereo isomers, या optical isomers, अगर हो रहा है तो, या geometrical isomers, सब बरबर, दोनों को जोड़ें, 2 to the power N plus 0, simplest case, यही simplest case होता है, अगर molecule में सिर्फ और सिर्फ काईरल सेंटर ही है, तो यह N जो है number of काईरल सेंटर हो जाने है, चुकि काईरल सेंटर अपने आप में एक श्रियो जनेक एरिया होता है, 2 to the power N, लेंग समझना यह है, कि if the molecule does not have POS और COS in any of its form, मान लो सवाल ऐसे दिया, CH3, CH3, HCL, CLH, ऐसे दिखाया और वोला, count the total number of stereoisomer, count the total number of stereoisomer, तो ऐसा नहीं है कि मेरे को इसी में देखना है POS-COS, और इसमें तो POS-COS नहीं है, लेकिन इसका किसी भी form में POS या COS अगर आ गया, तो यह formula नहीं लगेगा, तो अगर तुरंट दिबाग चलाएंगे, कि अगर H इधर होता, CL इधर होता, तो उसमें POS आ जाता रहा, तो अगर POS आ जाएगा, तो यहाँ पे यह 2 to the power 2 करके answer 4 नहीं लिखेंगे, यहाँ पे 2-2 कारल सेंटर है, और कुछ नहीं है, दो श्ट्रियो जाने के रिए है, दो कारल सेंटर है, इसमें तो POS, COS नहीं है, तो इसका यह मतलब नहीं कि 2 to the power 2 करके 4 answer लिखेंगे, इसका 4 answer नहीं होगा, क्योंकि इसके एक form ऐसा जरूर exist कर रहा है, जिसमें plane of symmetry आएगा, मॉलिक्यूल गीवन मॉलिक्यूल के किसी भी form में POS या COS नहीं होना चाहिए, तब लिखेंगे 2 to the power है, okay, if the molecule has POS or COS in any of its form, in any of its form, पहला केस, if N is even, N वही है, number of stereogenic area, SA, अगर N even है, तो P निकाल लेना, N by 2, total number of DL form, DL form मतलब optically active form, यहाँ पर total number of enantiomeric form 2 to the power N था, total stream isomer भी 2 to the power N है, सारे के सारे optically active हैं, अब बिल्कुल pair में मिलेगा, pair of enantiomer में, तिसे मालों answer आया, 8, 8 मने इसमें 4 pair enantiomer है, सभ़ में आ रहा है, कोई meso zone नहीं है, total number of DL form optically active form, will be 2 to the power N minus 1, total number of meso form will be equal to 2 to the power P minus 1, therefore, total SI is equal to OI GI, अगर हो रहा हो GI तभी बराबर करना, जब GI है नहीं तो GI लिगने का जरूत क्या है, that will be equal to 2 to the power N minus 1, plus 2 to the power P minus 1, कहने का मतलब यह जो question दिया हुआ था, इसमें हम यह formula लगाते हैं, क्योंकि molecule का एक form में POS है, C L इदार, H इदार कर दो POS आएगा, N 2 है, even, even number of stereogenic area, even number of chiral center, 2 by 2 P का value आ जाता 1, N का value है 2, तो 2 to the power 2 minus 1, plus 2 to the power 1 minus 1, यह बन जाता 2 to the power 0, एक और यह बन जाता 2 to the power 2 minus 1, 2 की पावर 1, 2, 2 plus 1, 3, 3 answer, molecule में 2 identical chiral center, वह हमें सा 3 form exist करता है, 2 enantiomer और 1 mesophor, 2 enantiomer और 1 mesophor, clear, okay, second case is, if N is odd, to calculate P as N plus 1 by 2, total number of DL form, will be equal to 2 to the power N minus 1, minus 2 to the power P minus 1, total number of mesophor, is 2 to the power P minus 1, और जब दोनों को जोड़ेंगे, SI में कानने के लिए, तो यह दोनों कट जाएगा, सिरु बचेगा 2 to the power N minus 1, total number of SI, will be equal to 2 to the power N minus 1, फलों को झाल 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 झाल